नमस्कार, आदाब, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। सभी का मैं खैर मकदम करती हूं और आज मैं नवजोत सिंह सिद्धू की बात करती हूं। जेल में रह करके बाबा जी का ठुल्लू नवजोत सिंह सिद्धू कुछ ज़्यादा ही जोश से लबरेज दिखाई दिए आज। यही नहीं, उन्होंने वहाँ ऐसा लग रहा था कि जेल में पावर की हाई डोज भी ली है, इसीलिए जेल से बाहर निकलते ही उन्होंने केंद्र पे आरोप लगाने शुरू कर दिए, अटैक करना शुरू कर दिया और जो उनके मन में आ रहा था वही वो बोल रहे थे। ऐसा लग रहा था कि वो जेल से निकलते ही 2024 में कांग्रेस की कमज़ोर हालत का आ, दिमाग में खौफ रख करके आ, कांग्रेस के लिए माहौल बना रहे थे। आइए जानते हैं कि उन्होंने आ, जेल से निकलते ही बाहर क्या-क्या बयानबाजी की। सबसे पहले तो उन्होंने राहुल गांधी को एक क्रांति बताया। नवजोत सिंह सिद्धू ने जेल से बाहर आते ही कहा कि सरकार इतनी खौफ में है कि वो सच नहीं सुनना चाहती, तो अब मेरी बात सुने कि इस देश में तानाशाही चल रही है, एक क्रांति आई है और आज मैं छाती ठोक करके ये कह रहा हूं कि उस क्रांति का नाम है राहुल गांधी और वो सरकार की जड़ें हिला देंगे। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि सिद्धू उस राहुल गांधी के लिए बात कर रहे थे जिनकी हाल ही में सदस्यता रद्द हुई है संसद से और अभी आ, उनके ऊपर कई और भी आ, केस चल रहे हैं। ये सब उस समय हुआ जब सिद्धू जेल में थे और ये सब सिद्धू ने राहुल गांधी आ, के पक्ष में आ, माहौल बनाने के लिए आ, बयानबाजी की। पिछले दिनों मानहानि केस में दो साल की सज़ा मिलने के बाद राहुल गांधी की, जैसा कि आप जानते हैं, लोकसभा सदस्यता छीन ली गई है। इसके बाद उन्हें सरकारी आवास भी खाली करने का नोटिस मिल चुका है। विद इन ए मंथ उन्हें वो अपना सरकारी आवास खाली करना होगा जहां वो रह रहे थे। इसे लेकर के कांग्रेस देश भर में प्रदर्शन कर रही है और इसी को आगे बढ़ाते हुए ऐसा लग रहा था कि सिद्धू अपने आ, बात कर रहे हैं। जेल से बाहर आते ही उन्होंने सीएम भगवंत सिंह मान को भी नसीहत दे दी और कहा कि आज लोकतंत्र बेड़ियों में है, आज लोकतंत्र नाम की कोई चीज़ नहीं है। अगर मेरा छोटा भाई भगवंत मान ये सुन रहा है तो वो सुन ले, पंजाब देश की ढाल है, आज उस ढाल को तोड़ने की कोशिश की जा रही है।
पंजाब में प्रेसिडेंट रूल लगाने की साजिश की जा रही है और सिद्धू ने यह भी जोड़ दिया कि पंजाब में जहां कहीं भी अल्पसंख्यकों की आबादी अधिक है, वहां वहां लोकतंत्र नहीं, केंद्र सरकार षड्यंत्र कर रही है। उन्होंने अपने जितने भी मन का गुबार था, यानी कि वो दस महीने से जेल में थे, तो जितने भी उनके मन में गुबार थे वो सारे उन्होंने आते ही फोड़ दिए। दरअसल रोड रेज केस में 19 मई 2022 को उन्हें एक साल की कैद की सज़ा सुनाई गई थी। 1988 का ये केस था। रोड रेज केस के एक मामले में पैंसठ साल के गुरनाम सिंह की मौत हो गई थी। हाई कोर्ट ने पिछले साल सिद्धू को इस मामले में दोषी ठहराया था और उन्हें एक साल के सश्रम कारावास की सज़ा सुनाई थी और सिद्धू पिछले साल 20 मई से जेल में ही बंद थे। तो दोस्तों, उनका जेल से बाहर आकर के गुबार निकालना भी बनता था। जिस तरीके से उन्होंने केंद्र सरकार पे हमला किया, जिस तरीके से उन्होंने भगवंत मान के लिए आ, बातें कही हैं और जिस तरीके से उन्होंने आते ही राहुल गांधी को उनकी गलतियों समेत गले लगा लिया, उससे कहीं ना कहीं ये लगता है कि जेल में वो ये मन बना के आए थे कि चूंकि अब 2024 में चुनाव बहुत नज़दीक है और उन्हें ये भी पता है कि कांग्रेस की हालत बड़ी पतली है, तो वो उस तरीके का माहौल बना रहे थे अपनी बयानबाजी से। तो दोस्तों, ये तो थी सिद्धू के बाहर आने के बाद जो माहौल बन रहा है उसकी बात। लेकिन मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। आप मुझे मेरे comment सेक्शन में ज़रूर बताइए और मेरे कंटेंट आपको उसी समय मिल सके इसके लिए ज़रूरी है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर कंटेंट, हर स्टोरी, हर खबर आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिलहाल इतना ही दोस्तों, आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए, खुश रहिए, तंदुरुस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।